Hey guys welcome to Ideal Computer Institute. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे जो है हम ms excel के अंदर Superscript या Subscript का कंसेप्ट को जो है हम यूज कर सकते हैं, कैसे जो है हम सब Superscript या Subscript जो है ms excel में हम लगा सकते हैं। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Superscript और Subscript का जो भी कंसेप्ट है वो बहुत ही आसान सा कंसेप्ट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, इसमें आपका सारा कंसेप्ट जो है क्लियर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने दो टेबल बना रखा है, एक तो Superscript का, यहाँ पे हमने कुछ Superscript लिख रखे हैं और यहाँ पे एक Subscript का। चलिए इन डाटा को हम सबसे पहले तो सेलेक्ट करके डिलीट कर लेते हैं और यहाँ पे हम एक फ्रेश आपको Superscript का सबसे पहले कंसेप्ट क्लियर कराना चाहते हैं। Superscript में मान के चलिए आपको लिखना है ई रेज टू पावर टू, तो आप सिंपली इस सेल पे आएंगे और यहाँ पे ई और अपने कीबोर्ड के मदद से टू लिख लेंगे। अब हमें जो पावर में लाना है, जैसे हमें टू पावर में लाना है, टू जो है ई के ऊपर आना है, तो टू को हम जो है सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे होम में जो है फॉन्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे माउस के मदद से तो आपके सामने फॉर्मेट सेल का एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए Superscript का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस Superscript पे आप क्लिक करके यहाँ से जो है आप ओके पे क्लिक कर देंगे। जो हमारा Superscript है वो इसके लिए लग चुका है। देखिए ई रेज टू पावर टू आ चुका है। ऐसे ही अगर आपको जो है कोई और पावर चाहिए, जैसे हम सी रेज टू पावर टू लिखना चाहते हैं तो हम सी लिख दिए, उसके बाद टू लिखेंगे, देन जो है हम टू को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो है हम फॉन्ट वाले पे आएंगे। अगर आप इसे जो है कीबोर्ड की मदद से करना चाहते हैं तो सबसे पहले इतना टू को सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद अपने कीबोर्ड से जो है कंट्रोल वन प्रेस करेंगे, डायरेक्ट आपका जो फॉर्मेट सेल है फॉन्ट का वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से जो है आप Superscript करके ओके कर देंगे, आपका Superscript लग चुका है। सेम उसी तरीके से जो है आप Subscript में यूज करेंगे। यहाँ पे हमने जो है H two O write down करा, अभी एच के नीचे में ये टू आना है तो हम इस टू को सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल वन प्रेस करेंगे और यहाँ से अब हमें Subscript में इसे यूज करना है तो हम Subscript करके यहाँ से हम ओके कर देंगे। देखिए हमारा Subscript में जो है यहाँ पे टू आ चुका है। सेम अगर इसी तरीके से आप एन एच थ्री लिखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे एन एच उसके बाद हम थ्री लिखेंगे और थ्री हमारा इसके नीचे आता है तो हम थ्री को सेलेक्ट करेंगे और फिर से अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल वन, अदरवाइज यहाँ से आप फॉन्ट वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप Subscript पे क्लिक करके यहाँ से ओके कर दीजिए। देखिए यहाँ पे Subscript लग चुका है। दोस्तों ये तो था हमारे पास अगर टेक्स्ट और नंबर दोनों अगर एक साथ हैं तो ऐसे में जो है आप ऐसे Superscript और Subscript जो है लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों कई केस ऐसा आता है जहाँ पे आपको जो है सिर्फ और सिर्फ नंबर हो, उस केसेस में अगर आप Superscript और Subscript यूज करना चाहते हैं तो उनका प्रोसेस थोड़ा सा चेंज हो जाता है। जानिएगा वो प्रोसेस कैसे काम करता है। सबसे पहले हम इस दो सेल को मर्ज कर लेते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल के थ्रू हम टू रेज टू पावर सिक्स लिखना चाहते हैं, तो अभी तक हमने क्या सीखा था, टू लिखेंगे और सिक्स लिखेंगे। उसके बाद हम सिक्स को सेलेक्ट करेंगे अपने कीबोर्ड की मदद से। कीबोर्ड से फिर हम कंट्रोल वन प्रेस करेंगे और यहाँ से Superscript करके यहाँ से ओके कर देंगे। देखिए two raise to power six यहाँ पे अभी शो हो रहा है, लेकिन जैसे ही आप किसी अदर सेल पे आप क्लिक करते हैं तो आपका जो Superscript था वो हट चुका है। तो इस तरीके से अगर आपके पास सिर्फ नंबर नंबर है और उसको अगर Superscript में यूज करना चाहते हैं तो इनके लिए हमारा थोड़ा सा प्रोसेस चेंज हो जाता है। चलिए जानिएगा वो कौन सा प्रोसेस है। सबसे पहले हमें इस फॉर्मेट को जो हमने टाइप करा है उसे हमें टेक्स्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये जो है अभी फ़िलहाल जनरल या ये हमारा न्यूमेरिक फॉर्म में, इसे जो है टेक्स्ट में हमें सबसे पहले लाना होगा। टेक्स्ट में लाने के लिए इस सेल को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे नंबर का एक ऑप्शन है, इस नंबर पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद थोड़ा सा स्क्रीन को नीचे करेंगे। देखिए टेक्स्ट का एक ऑप्शन आ जाएगा, इस टेक्स्ट को आप सेलेक्ट कीजिए। अब जो आपका ये सेल है ये टेक्स्ट के रूप में बिहेव करेगा। अब आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक कर लीजिए या अपने कीबोर्ड से एफ टू प्रेस करेंगे तो एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको Superscript जिसे भी लगाना है उस डाटा को सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम two raise to power six करना चाहते हैं, सिक्स को हमने सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल वन से हम यहाँ पे आएंगे और उसके बाद हम Superscript करके यहाँ से हम ओके कर देंगे। और अब हम कहीं पे क्लिक करते हैं अपने माउस के मदद से, देखिए हमारा Superscript लगा का लगा है। उसी तरीके से जो है आप Subscript भी यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हम इस फाइल को यहाँ पे मर्ज करते हैं। हम चाहते हैं सिक्स के नीचे जो है हम टू लगाए, तो इसके लिए हम सिक्स और टू लिखेंगे सबसे पहले, और उसके बाद हम कहीं अदर जगह क्लिक करेंगे और इस सेल को फिर से सेलेक्ट करके यहाँ से हम इसे टेक्स्ट पे सबसे पहले कन्वर्ट करेंगे। अब ये हमारा टेक्स्ट पे कन्वर्ट हो चुका है। या तो इस पे डबल क्लिक कीजिए या एफ टू प्रेस कीजिए। अब यहाँ पे टू को हम सेलेक्ट करते हैं, जो भी हमें Subscript में लाना उसे हम सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल वन प्रेस करेंगे और यहाँ से Subscript वाले को ओके करके, सॉरी टिक आउट करके यहाँ से ओके करेंगे। अब जो है आपका देखिए Subscript भी लग चुका है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों आप Superscript और Subscript जो है अपने कोई भी डाटा में यूज कर सकते हैं। बहुत से आसान सा कंसेप्ट है, बस याद रखना है कौन से जगह आप कौन सा कंसेप्ट यूज करना चाहते हो। आई होप आपका सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द कोई नेक्स्ट टॉपिक के साथ।